और आज मन की बात के साथ मैं आपके बीच फिर हाजिर हूँ उम्मीद है आप सब अच्छे होगे घर में सब का स्वास्त अच्छा होगा और अब तो मौनसुन भी आ गया है और जब मौनसुन आता है तो मन भी आनदित हो जाता है आज से फिर एक बार हम मन की बात में ऐसे देशवास्यों की चर्चा करेंगे जो अपने कामों से समाज में देश में बढ़लाव ला रहे हैं हम चर्चा करेंगे हमारी समरुद्ध सांसकूर्ति की गवरोशाली इतिहास की और विक्सित भारत के प्रयास की साथियों फरवरी से लेकर अब तक जब भी महने का आखरी रविवार आने को होता था तब मुझे आपसे इस समवाद की बहुत कमी महसूस होती थी लेकिन मुझे ये देखकर भावत अच्छा भी लगा कि इन महनों में आप लोगों ने मुझे लाखों संदेश भेजे मन की बात रेडियो प्रोग्राम भले ही कुछ महने बंद रहा हो लेकिन मन की बात का जो स्पिरीट है देश में समाज में हर दिन अच्छे काम निश्वार्थ भावना से किये गए काम समाज पर पॉजिटिव असर डालने वाले काम निरंतर चलते रहे चुनाव की खबरों के बीच निश्चित रुप से मन को छू जाने वाली ऐसी खबरों पर आपका ध्यान गया होगा साथ्यों मैं आज देश वास्यों को धन्यवाद भी करता हूँ कि उन्होंने हमारे सम्विधान और देश की लोकतांत्रिक ववस्ताओं पर अपना अटूट विश्वास दोहराया है 24 का चुनाव दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव था दुनिया के किसी भी देश में इतना बड़ा चुनाव कभी नहीं हुआ जिसमें 65 करोड लोगों ने बोट डाले हैं मैं चुनाव आयोक और मतदान की प्रक्रिया से जुड़े हर व्यक्ति को इसके लिए बढ़ाई देता मेरे प्यारे देश्वासियों आज 30 जून का यह दिन बहुती महत्वपून है इस दिन को हमारे आदिवासी भाई बहन हूल दिवस के रूप में मनाते हैं इह दिन बीर सिद्धो कानू के अदम में साहत से जुड़ा है जिनोंने विदेशी सासकों के अत्याचार का पूर जोर विरोध किया था बीर सिद्धो कानू ने अदम में साहत से जुड़ा है जिनोंने विदेशी सासकों के अत्याचार का पूर जोर विरोत किया था बीर सिद्धो कानू ने हजारों संथाली साथियों को एक जूड करके अंगरीजों का जी जान से मुकाबला किया और जानते हैं ये कब हुआ था ये हुआ था अठारा सो पच्पन में यानी ये अठारा सो सत्तावन में भारत के प्रतम स्वतंतृता संग्राम से भी दो साल पहले हुआ था तब जार्खन के संथाल प्रगना में हमारे आदिवासी भाई भेहनों ने विदेशी सासकों के खिलाब हतियार उठा लिया था हमारे संधाली भाई बहनों पर अंग्रेजों ने बहुत सारे अत्याचार किये थे उन पर कई तरह के प्रतिबंद भी लगा दिये थे इस संगर्ष में अद्भूत विर्ता दिखाते हुए बीर सिद्धो और कानू शहीद हो गए जारखन की भूमी के इन अमर संभूतों का बलिदान आज भी देश वाच्छों को प्रेरित करता है आईए सुनते हैं संधाली भासा में इने समर्पित एक गीत का आउश मेरे पहरे साथियों अगर मैं आपसे पूछों कि दुनिया का सबसे अनमोल रिष्टा कौनसा होता है तो आप जरूर कहेंगे माँ हम सब के जीवन में माँ का दरजा सबसे उचा होता है माँ हर दुख सहकर भी अपने बच्चे का पालन पोर्षन करती है हर माँ अपने बच्चे पर हर स्नेह लुटाती है जन्मदात्री मा का ये प्यार हम सब पर एक कर्ज की तरह होता है जिसे कोई चुका नहीं सकता मैं सोच रहा था हम मा को कुछ दे तो सकते नहीं लेकिन और कुछ कर सकते हैं क्या इसी सोच में से इस वर्ष विश्व परियावरन दिवस पर एक विशेश अभियान शुरू किया गया है इस अभियान का नाम है एक पैड मा के नाम मैंने भी एक पैड अपनी मा के नाम लगाया है मैंने सभी देशवासियों से दुनिया के सभी देशों के लोगों से ये अपील की है कि अपनी मा के साथ मिलकर या उनके नाम पर एक पैड जरूर लगाएं और मुझे ये देखकर बहुत खुशी है कि मा की इस मुर्ती में या उनके सम्मान में पैड लगाने का अभियान तेजी से आगे बढ़ रहा है लोग अपनी मा के साथ या फिर उनकी फोटो के साथ पैड लगाने की तस्वीरों को सोशल मिडिया पर साजा कर रहे हैं हर कोई अपनी मा के लिए पैड लगा रहा है चाहे वो अमीर हो या गरीब चाहे वो कामकाजी महिला हो या ग्रहेनी इस अभियान ने सब को मा के प्रती अपना स्नेह जताने का समान अवसर दिया है वो अपनी तस्वीरों को हैस्टेग प्लांट फॉर मदर और हैस्टेग एक पैड मा के नाम इसके साथ साजा करके दूसरों को प्रेरित कर रहे है साथियों इस अभियान का एक और लाव होगा धर्ती भी मा के समान हमारा ख्याल रखती है धर्ती मा ही हम सब के जीवन का आधार है इसलिए हमारा भी कर्तवे हैं कि हम धर्ती मा का भी ख्याल रखे मा के नाम पैड लगाने के अभियान से अपनी मा का सम्मान तो होगा ही होगा धर्ती मा की भी रक्षा होगी पिछले एक दसक में भारत में सब के प्रयाश से वनक्षेत्र का अभूत पुर्व विस्तार हुआ है अम्रित महोत्सव के दोरान देश भर में साथ हजार से ज़्यादा अम्रित सरोवर भी बनाए गए है अब हमें ऐसे ही मा के नाम पर पैड लगाने के अभियान को गति देनी है मेरे प्यारे देश वास्यों देश के अलग-अलग हिस्सों में मौनसून तेजी से अपना रंग बिखेर रहा है और बारिस के इस मौसम में सप्य घर में जिस चीज की खोज शुरू हो गई है वो है छाता मन की बात में आज मैं आपको एक खास तरग के छातों के बारे में बताना चाहता हूं ये छाते तयार होते हैं हमारे केरला में वैसे तो केरला की संस्कूरूती में छातों का विशेश महत्व है छाते वहां कई परंपराओं और विदी विधान का एहम हिस्सा होते हैं लेकिन मैं जिस छाते की बात कर रहा हूं वो है कार्थुम भी छाते और इन्हें तयार किया जाता है केरला के अट्टा पड़ी में ये रंग बिरंगे छाते बहुत शांदार होते हैं और खासियत ये कि इन छातों को केरला की हमारी आदिवासी बहने तयार करती है आज देश भर में इन छातों की मांग बढ़ रही है इनकी ओनलाइन बिक्री भी हो रही है इन छातों को बट्टा लग की सहकारी कृषी सोसाइटी की देखरेक में बनाये जाता है इस सोसाइटी का नेतरुत्व हमारी नारी शक्ति के पास है महिलाओं के नेतरुत्व में अट्टा पड़ी के आदिवासी समुधाय दे एंट्रप्रिनर्शिप की अध्भूत मिशाल पेश किये हैं इस सोसाइटी ने एक बैम्बू हेंडिक्राप्ट यूनिट की भी स्थापना की हैं अब ये लोग एक रिटेल आउटलेट और एक पारंपारिक कैफे खोलने की भी तैयारी में हैं इनका मकसद सिर्फ अपने छाते और अन्य उत्पात बेचना ही नहीं है बल्कि ये अपनी परंपरा अपनी संस्कृती से भी दुनिया को परिचित करा रहे हैं आज कार्थुम भी छाते केरला के छोटे से गाउं से लेकर मल्टी नेशनल कम्पनियों तक का सफर पूरा कर रहे हैं लोकल के लिए वोकल होने का इससे भैत्री नुदारान और क्या होगा मेरे प्यारे देश्वासियों अगले महने इस समाई तक पेरीस ओलेंपिक शुरू हो चुके होगे मुझे विश्वास है कि आप सब भी ओलेंपिक खेलों में भारतियों खिलाडियों का उत्सा बढ़ाने का इंतजार कर रहे होगे मैं भारतिय दल को ओलिम्पिक खेलों की बहुत बहुत सुप्रामनाई देता हूँ हम सब के मन में टोक्यो ओलिम्पिक की यादे अब भी ताजा है टोक्यो में हमारे खिलाडियों के प्रदर्सन ने हर भारतिय का दिल जीत लिया था टोक्यो ओलिम्पिक के बाद से ही हमारे एक्लिट्स पैरिस ओलिम्पिक की तैयारों में जीजान से जुटे हुए थे सभी खिलाडियों को मिला दे तो इन सबने करीब 900-900 इंटरनेशनल कंपेडिशन में हिस्सा लिया है ये काफी बड़ी संख्या है साथियों पैरिस ओलिम्पिक में आपको कुछ चीजें पहली बार देखने को मिलेगी शुटिंग में हमारे खिलाडियों की प्रतिवा निखर कर सामने आ रही है टेबल टेनिस में मैन और विमेन दोनों टीमें क्वालिफाइ कर चुकी है भारतिये शॉटगन टीम में हमारी शुटर बेटियां भी शामिल है इस बार कुस्ती और गुडस्वारी में हमारे दल की खिलाडी उन केटगरीज में भी कंपिट करेंगे जिन में पहले वे कभी शामिल नहीं रहे इससे आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि इस बार हमें खेलों में अलग लेवल का रोमांच नजर आएगा आपको ध्यान होगा कुछ महिने पहले वर्ल पारा एथलेटिक्स चैंपियन्शिप में हमारी बेस परफॉर्मस रही है वहीं चेस और बेड्मिंटन में भी हमारी खेलाडियों ने परचम लहराया है अब पूरा देश यह उमीद कर रहा है कि हमारे खेलाडी आलेम्पिक्स में भी बहतरीन प्रदर्शन करेंगे इन खेलों में मैडर्स भी जितेंगे और देश वाचों का दिल भी जितेंगे आने वाले दिनों में मुझे भारतिये दल्ट से मुलाकात का अवसर भी मिलने वाला है मैं आपकी तरप से उनका उत्सा वर्दन करूँगा और हाँ इस बार हमारा हैश्टेग चियर फर भारत है इस हैश्टेग के जरिये हमें अपने खिलाडियों को चियर करना है उनका उत्सा बढ़ाते रहना है तो मॉमेंटम को बनाए रखिये आपका ये मॉमेंटम भारत का मैजिक दुनिया को दिखाने में मदद करेगा मेरे प्यारे देश्वास्यों मैं आप सभी के लिए एक छोटी सी ओडियो क्लिप प्ले कर रहा हूँ एक ऐसा कार्यकरम जिसमें हम बात करेंगे क्वेद भारत संबंद के बारे में क्वेद भारत संस्कृति के बारे में और उस रिष्टे के बारे में जो दोनों देशों को अलग-अलग शेत्रों में जोड़ता है इस रेडियो कार्यकम को सुनकर आप भी हैरत में पड़ गया ना तो आईए आपको इसके पीछे की पूरी बात बताते हैं दरसल ये कुवेद रेडियो के एक प्रसारण की क्लिप है अब आप सोचेंगे कि बात हो रही है कुवेद की तो वहाँ हिंदी कहां से आगई दरसल कुवेद सरकार ने अपने नेशनल रेडियो पर एक विशेश कार्यकम शुरू किया है और वो भी हिंदी में कुवेद रेडियो पर हर रभिवार को इसका प्रसारण आधे गंटे के लिए किया जाता है इसमें भारतिय संस्कृती के अलग-अलग रंग शामिल होते हैं हमारी फिल्म में और कला जगत से जूड़ी चर्चाएं वहां भारतिय समुदाय के बीच बहुत लोगप्रिया है मुझे तो इहां तक बताया गया है कि कुवेइट के स्थानिय लोग भी इसमें खूब दिल्चस्पी ले रहे हैं मैं कुवेइट की सरकार और वहां के लोगों का रदैश से धन्यवाद करता हूँ जिनोंने ये शांदार पहल की है साथियों आद दुनिया भर में हमारी संस्कृति का जिस तरह गवरवगान हो रहा है उससे किस भारतिय को खुशी नहीं होगी अब जैसे तुर्कमेनिस्तान में इस साल मैं महा के राष्टिय कभी की तिनसों भी जन्मेजनती मनाई गयी इस अफसर पर तुर्कमेनिस्तान के राष्टपती ने दुनिया के 24 प्रसिद्ध कवियों की प्रतिमाओं का अनावरण किया इन में से एक प्रतिमा गुरुदेव रविंद्रना टैगोर जी की भी है ये गुरुदेव का सम्मान है भारत का सम्मान है इसी तरह जून के महने में दो केरेबिया ही देश सुरिनाम और सेंट विंसेंट एंड ग्रिनाडिस ने अपने इंडियन हेरिटेज को पूरे जोस और उत्सा के साथ सेलिब्रेट किया सुरिनाम में हिंदुस्तानी समुदाय हर साल पांच जुन को इंडियन एराइवल डे और प्रवासी दीन के रुप में मनाता है यहां तो हिंदी के साथ ही बोजपूरी भी खूब बोली जाती है सेंट विंसेंट एंड ग्रिनाडिस में रहने वाले हमारे भारतिय मुल्के भाई बहनों के संख्या भी करीब 6,000 है उन सब को अपनी विरासत पर बहुत गर्व है एक जुन को इन सब ने इंडियन एराइवल डे को जिस दुमदाम से मनाया उससे उनकी ये भावना साब जलकती है दुनिया भर में भारतिय विरासत और संस्कृति का जब ऐसा विस्तार दिता है तो हर भारतिय को गर्व होता है साथियों इस महिने पुरी दुनिया ने दस्वे योग दिवस को भरपूर उत्सा और उमंग के साथ मनाया है मैं भी जम्मू कश्मीर के स्रीनगर में आयोजीत योग कारकम में शामिल हुआ था कश्मीर में योग के साथ साथ बहनों बेटियों ने भी योग दिवस में बढ़ चटकर के हिस्सा लिया जैसे जैसे योग दिवस का आयोजन आगे बढ़ रहा है नए नए रेकॉर्स बन रहे हैं दुनिया भर में योग दिवस ने कई शांदार उपलब्दियां हासिल की हैं साओधी अरब में पहली बार एक महिला अल हनौप साथ जी ने कॉमन योगा प्रोटोकल को लीड किया ये पहली बार है जब किसी साओधी महिला ने किसी में योगा सेशन को इंस्टरक किया हो इजिप में इस बार योग दिवस पर एक फोटो कम्पुटिशन का आयोजन किया गया निल नदी के किनारे रेड सी के बिचेच पर और पिरामिडों के सामरे योग करते लाखों लोगों की तस्वीरें भहुत लोगप्रिय हुई अपने मार्बल बुद्धा स्टैचू के लिए प्रसिद्ध म्यामार का मारा विजरा पैगोडा कम्प्लेक्स दुनिया में मशूर है यहां भी 21 जुन को शांदार योगा सेशन का आयोजन हुआ बहरीन में दिव्यांग बच्चों के लिए एक स्पेशल कैम्प का आयोजन किया गया स्री लंका में विनेशको हेरिटेज साइट के लिए मशूर गॉल्फ फोर्ट में एक यादगार योगा सेशन हुआ अमेरिका के नियॉर्क में अब्जर्वशन डेक पर भी लोगों ने योग किया मार्सल आइलेंट पर भी पहली बार बड़े स्तर पर हुए योग के कारकम में यहां के राश्पती जी ने भी हिस्सा लिया भुटान के थिम्पू में भी एक बड़ा योग दिवस का कारकम हुआ जिसमें मेरे मित्र प्रधान मंत्री तोब के भी शामूल हुए यानि दुनिया के कौने कौने में योग करते लोगों के विहंगम द्रश्य हम सब ने देखे मैं योग दिवस में हिस्सा लेने वाले सभी साथियों का रदय से आभार व्यक्त करता हूं मेरा आपसे एक पुराना आगरभी रहा है हमें योग को केवल एक दिन का अभ्यास नहीं बनाना है आप नियमीत रुप से योग करें इससे आप अपने जीवन में सकारात्पक बदलावों को जुरूर महसूस करेंगे साथियों भारत के कितने ही प्रोडक्स हैं जिनकी दुनिया भर में बहुत डिमांड है होते देखते हैं तो गर्व से भर जाना स्वाभाविक है ऐसा ही एक प्रोडक्ट है अराकु कौफी अराकु कौफी आंदर प्रदेश के अलूरी सिताराम राजू जिले में बड़ी मात्रा में पैदा होती है ये अपने रीच फ्लेवर और अरोमा के लिए जानी जाती है अराकु कौफी की खेती से करीब डेड़ लाख आदिवासी परिवार जुड़े हुए हैं अराकु कौफी को नई उंचाई देने में गिरीजन कौपरेट्व की बहुत बड़ी भूमी का रही हैं इसने यहां के किसान भाई बहनों को एक साथ लाने का काम किया और उन्हें अराकु कौफी की खेती के लिए प्रोथसाहन दिया इससे इन किसानों की कमाई भी बहुत बड़ गई हैं इसका बहुत लाब कौणा डोरा आदिवासिस हमुदाय को भी मिला है कमाई के साथ साथ उन्हें सम्मान का जीवन भी मिल रहा है मुझे आध है एक बार विशागा पत्नम में आंद्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबबु नाइडू गारू के साथ मुझे इस कौफी का स्वाद लेने का मोका मिला था इसके टेस्की तो पुछे ही मत कमाल की होती है कौफी अराकू कौफी को कई ग्लोबल एवर्ड्स मिले हैं दिल्ली में हुई जी ट्वेंटी समिट में भी कौफी च्छाई हुई थी आपको जब भी अवसर मिले आप भी अराकू कौफी का अनन्द जुरूर ले चाथियों लोकल प्रोड़क को ग्लोबल बनाने में हमारे जम्मू कश्मीर के लोग भी पीछे नहीं है पिछले महिने जम्मू कश्मीर ने जो कर दिखाया है वो देश भर के लोगों के लिए भी एक मिशाल है यहां के पुलवामा से स्नोपीज की पहली खेप लंदन बेजी गई कुछ लोगों को यह आइडिया सुझा कि कश्मीर में उगने वाली एक्जोटिक वेजिटेबल्स को क्यों न दुनिया के नक्से पर लाया जाए बस फिर क्या था चकुरा गाउं के अब्दुल रासिद मिर जी इसके लिए सबसे पहले आगया है उन्होंने गाउं के अन्य किसानों की जमीन को एक साथ मिला कर स्नोपीज उगाने का काम शुरू किया और देखते ही देखते स्नोपीज कश्मीर से लंदन तक पहुंचने लगी इस सफलता ने जम्मु कश्मीर के लोगों की समर्द्धी के लिए नए द्वार खोले हैं हमारे देश में ऐसे यूनिक प्रोडक्स की कमी नहीं है आप ऐसे प्रोडक्स को हैश्टेग माई प्रोडक्स माई प्राइड के साथ जरूर शेर करें मैं इस विशे पर आने वाले मन की बात में भी चर्चा करूंगा आप सोच रहे होंगे कि मन की बात में अचानक संस्कृत में क्यों बोल रहा हूं इसकी बज़े है आज संस्कृत से जुड़ा एक खास अवसर आज 30 जून को आकाश्वाने का संस्कृत बुलेटिन अपने प्रसारण के 50 साल पूरे कर रहा है 50 वर्सों से लगाता इस बुलेटिन ने कितने ही लोगों को संस्कृत से जोड़े रखा है मैं आल इंडिया रेडियो परिवार को बदाई देता हूं साथियों संस्कृत की प्राचीन भारतिया ज्यान और विज्यान की प्रगति में बड़ी भूमिका रही है आज के समय की मांग है कि हम संस्कृत को सम्मान भी दें और उसे अपने दैनिक जीवन से भी जोड़ें आज कल ऐसा ही एक प्रयास बैंगलूरू में कई और लोग कर रहे हैं बैंगलूरू में एक पार्क है कब्बन पार्क इस पार्क में यहां के लोगों ने एक नई परंपरा शुरू किया है यहां हपते में एक दिन हर रविवार बच्चे यूवा और भुजुर्ग आपस में संस्कृत में बात करते हैं इतना ही नहीं यहां वाद विवाद के कई शैसन भी संस्कृत में ही आविजित किये जाते हैं इनकी इस पहल का नाम है संस्कृत विकेड़ू इसकी सुरुवात एक वेबसाइट के जरिये समस्टी गुबी जी ने की है कुछ दिनों पहले ही शुरू हुआ यह प्रयास बैंगलूरू वाजियों के बीच देखते ही देखते काफी लोगप्रिय हो गया है अगर हम सब इस तरह के प्रयास से जुड़े तो हमें विश्व की इतनी प्राचिन और वैज्ञानिक भासा से बहुत कुछ सिखने को मिलेगा मेरे पहरे देखवाचियों मन की बात के इस एपिसोड में आपसे जुड़ना बहुत अच्छा रहा अब ये सिलसिला फिर पहले की तरह चलता रहेगा अपसे एक सप्ता बाद पवित्र रथियात्रा की शुरुवात होने जा रही है मेरी कामना है कि महाप्रभु जगनात की कुरुपा सभी देश्वाचियों पर सदैव बनी रहे अमरनाथ यात्रा भी शुरू हो चुकी है और अगले कज़ दिनों में पंडरपुर वारी भी शुरू होने वाली है मैं इन यात्राओं में शामिर होने वाले सभी स्रध्धनों को शुपकामनाई देता हूँ आगे कच्छी नववर्ष असाडी बीच का त्योहार भी है इन सभी परवत त्योहारों के लिए भी आप सभी को धेर सारी सुपकामनाई मुझे विश्वात है कि पोजिटिविटी से जुड़े जन भागीदारी के ऐसे प्रयासों को आप मेरे साथ अवश्य शेर करते रहे मैं अगले महिने आपके साथ फिर से जुड़ने की प्रतिक्षा कर रहा हूँ तब तक आप अपना भी अपने परिवार का ध्यान रखिए बहुत बहुत धन्यवाद झाल